हाय स्टूडेंट, जीआईटी का ऑनलाइन क्लास में आप लोग का स्वागत है। और आज के क्लास में लोग सीखने वाले हैं memory unit के बारे में कि रियल में memory unit होता क्या है, memory का सबसे छोटा यूनिट होता क्या है और यूनिट का इस्तेमाल किस लिए किया जाता है, वह एक एक करके स्टेप बाय स्टेप सीखने वाले और जानने वाले हैं। तो चलिए इसको समझते हैं हम लोग पहले। तो सबसे पहले मैं बता दूँ कि आप लोग को मैंने स्टार्टिंग में पढ़ाया था, कब पढ़ाया था? स्टार्टिंग में, कि जो हमारा यह Computer होता है, क्या होता है? यह Computer होता है, और Computer पे जो भी हम लोग वर्क करते हैं, क्या करते हैं? जो भी हम लोग वर्क करते हैं और उसका इस्तेमाल अगर हमको फ्यूचर में करना है, क्या करना है जी? फ्यूचर में करना है, तो मैंने बताया था आपको ना, उस डाटा को क्या करना पड़ेगा आपको? सेव करना पड़ेगा। बोलो, तो जब सेव करते हैं तो वह सेव कहीं ना कहीं होता है। वह सेव होता कहाँ पे है? तो हमारे memory में होता है। ये पहले ही पढ़ा चुका हूं मैं आपको। बोलो, जो काम कर रहे हैं वो भी जो स्टोर रहता है वो भी memory में रहता है, लेकिन वो क्या रहता है? टेम्प्रोरी सेव रहता है। लेकिन जब उसको हम लोग सेव कर देते हैं तो वह परमानेंटली स्टोर हो जाता है। तो आप बताओ, जब टेम्प्रोरी सेव रहता है या परमानेंटली जब सेव होता है तो जाहिर सी बात है प्रेजेंट टाइम में स्टोर है तो कोई ना कोई स्पेस लेता है, ठीक है। तो जो फाइल होता है, जो सॉफ्टवेयर होता है, जो प्रेजेंट टाइम में जो स्पेस लेता है, ठीक है, उसको दिखाने के लिए, उसको रखने के लिए, वही एक प्रकार का स्पेस जो लोकेशन, उसे ही बोलते हैं कि ये memory का क्या है, यूनिट है। अब इसके लिए अलग अलग डिवाइस उपकरण बनाए गए हैं, अब उसका इस्तेमाल हम लोग एक एक करके करते हैं। लेकिन याद होगा मैंने पढ़ाया था कि Computer में जो भी काम करते हैं वह केवल समझता है जीरो और वन में। तो जाहिर सी बात है डाटा को भी स्टोर किसमें करता होगा? जीरो और वन में। और मैंने बताया था कि जब हम काम कर लेते हैं और डाटा को जब सेव करते हैं तो डाटा को स्टोर भी करता है वो किसमें? जीरो और वन में। मीन्स क्या मतलब है, प्रेजेंट टाइम में जो काम कर रहे हैं या हमने डाटा पे काम करके सेव कर दिया, जो भी डाटा हमारा सेव होता है वो सेव किसमें होता है? जीरो वन में ही स्टोर होता है। और इसीलिए बोला गया है कि memory का जो सबसे छोटा जो यूनिट होता है वह होता है क्या है? बीट। क्या होता है? बीट। क्यों? क्योंकि जो जीरो वन है ना वह क्या है? बाइनरी डिजिट है।
क्या है? बाइनरी डिजिट मतलब बाइनरी नंबर है। और बाइनरी नंबर में क्या आता है शुरुआत में? ज़ीरो और वन। और इसी ज़ीरो वन को किसमें इंडिकेट करते हैं? बिट में। और इसी बिट को बोलते हैं ये memory का सबसे स्मॉल यूनिट है। तो कभी भी क्वेश्चन पूछा जाए कि memory का सबसे छोटा यूनिट तो क्या जवाब देंगे? ज़ीरो और वन। नाम बताइए। बिट। तो जब यूनिट पूछे तो बिट बताओगे। अगर वैल्यू पूछे तो क्या बताओगे? <coughs> ज़ीरो वन। <coughs> ज़ीरो का मतलब ऑफ़ होता है। वन का मतलब ऑन होता है। मतलब इसी सहारे ये डाटा को स्टोर करता है। अब ध्यान दो, अब ज़ाहिर सी बात है कि जब हम डाटा बढ़ाएँगे तो इसका लेंथ भी बढ़ता जाएगा। और जब ये बढ़ता जाएगा तो जैसे जैसे बढ़ता जाता है, नाम चेंज होता रहता है। बोलो, होता है ना? स्टार्टिंग में बच्चा तो कहते हैं, बाबू, उसको तो नाम चेंज होता दूसरा, फिर से नाम तीसरा एक एक करके बड़ा जैसे होता जाता, नाम चेंज होता जाता है ना? वैसे इसका भी है कि जब हम लोग काम करते हैं, जो डाटा स्टोर करते हैं तो जैसे जैसे इसका साइज़ बड़ा होता जाता है, वैसे वैसे यूनिट बढ़ता जाता है और उसको अलग अलग नाम से हम लोग जानते हैं। अब कैसे जानते हैं और कैसे डाटा को किस नाम से जानेंगे और कैसे यूनिट बढ़ता है, वह चलिए हम लोग सीखते हैं और समझते हैं। तो ध्यान देना, बताया जाता है कि memory का जो सबसे छोटा यूनिट होता है वह होता है, उसे बोलते हैं बीट, और इसे क्या बोलती है? ज़ीरो और वन। अब ऐसे ही memory का यूनिट बढ़ता जाता है और बिट के बाद से आ जाता है क्या? बाइट। क्या आता है बाबू? बाइट। और फिर से जैसे बाइट के बाद से धीरे से जैसे साइज़ बढ़ता है, आ जाता हमारा क्या? यहाँ पे केबी। लेकिन इन दोनों के बीच एक और आता है, जिसे बोलते हैं निबल। क्या बोलते हैं? निबल। अब समझो, अब कैसे बनता है? तो बोला जाता है कि जो बिट होता है, अगर चार बिट हम मिला दे तो एक निबल बन जाता है। मतलब चार बिट वाला साइज़ मिला देंगे तो क्या नाम आ जाएगा उसका? वन निबल। और ऐसे हम जब आठ बिट मिला देते हैं, कितना बिट? आठ बिट मिला देते हैं तो उसे बोलते हैं कि एक बाइट है। या दो निब्बल मिला देते हैं उसे बोलते हैं कि एक बाइट है।
समझे? मतलब जैसे साइज बड़ा होता है, चार से आठ हुआ तो नाम आ गया उसका बाइट, समझे? अब वैसे धीरे धीरे memory का यूनिट बढ़ता जाता है हमारे साइज के हिसाब से। जैसे मान लो कोई हम डाटा रखते हैं, क्या रखते हैं? डाटा। कोई डाटा बनाए किस पे? नोट पैड पे। किस पे बनाए हैं? नोट पैड पे या वर्ड पैड पे। तो जो बनाते हैं हम लोग ना, ये एक डॉक्यूमेंट फाइल होता है। कौन सा फाइल होता है जी? डॉक्यूमेंट्स फाइल होता है, और इसीलिए इसका साइज थोड़ा सा छोटा होता है। क्या होता है? साइज छोटा होता है, और इसी साइज छोटा होने के कारण ये सबसे ज्यादा जो डाटा बनता है वो किसमें बनता है? केबी में। किसमें बनता है? केबी में। लेकिन वही आगे थोड़ा बढ़ जाते हैं और किसी डॉक्यूमेंट की बात ना करें, कोई हमारा मान लो पीडीएफ हो गया, क्या हो गया? कोई पीडीएफ हो गया, या कोई सॉन्ग हो गया, कोई पिक्चर हो गया, कोई फिल्म हो गया, तो जैसे जैसे ये बढ़ता जाता है वैसे वैसे आकार बढ़ता जाता है। केबी, एमबी, जीबी, टीबी, पीबी, ऐसे बढ़ता जाता है, समझे? और अलग अलग नाम दिया जाता है। अब कितना बराबर जीबी और कितना बराबर केबी वो चलिए समझते हैं। तो बताया जाता है, इसका कंसेप्ट है, ध्यान दो, क्या यहाँ पे जीरो वन को बोला गया क्या? बिट, ठीक है। एट बिट को बोला गया क्या? वन बाइट। चलो फोर बिट को वन निबल, और वैसे ही जैसे हम मिला देते हैं क्या? वन जीरो टू फोर क्या बाइट, तो वो बन जाता एक केबी किलो बाइट। अब फिर से जैसे one zero two four KB kilo byte मिला देते हैं तो बन जाता है क्या? एक एमबी। और जैसे one zero two four MB मिला देते हैं तो वो बन जाता है क्या? वन जीबी। वैसे ही वन जीरो टू फोर ठीक है जीबी मिला देते हैं तो वो बन जाता है वन टीबी। अब कोई कंसेप्ट होगा उन लोग का? अब कहोगे सर ए डबल पी एल आप लोग सेव का होता है, क्या नहीं केला होता है, बोलो बनाया गया है, वो सोच समझ के बनाए होंगे, उसका तरीका है, कोई रूल हो, कोई सोचे होंगे पहले सब, ठीक है। कोई जरूरी कि एप्पल मतलब सेव बताए थे, दूसरा कुछ बता दे तो वही पढ़ते हम लोग। बोलो दो दो चार का होता है, पांच भी का नहीं होता है, ठीक है। तो कंसेप्ट जो समझाएगा उसके हिसाब से हम लोग को पढ़ना पड़ेगा। कुछ ऐसे लॉजिकल है जो क्यों का जवाब कहीं नहीं है, नहीं तो कहेंगे ना क्यों घर जा रहा है तो क्यों जा रहे हो, तो खाना खाने, खाना क्यों खाते हो? इसके लिए। खाने से क्या होता है? इसके लिए। क्यों का जवाब मिलवे नहीं करेंगे। ठीक है, कुछ कंसेप्ट जो बना के लोग चले गए हैं, उसी के हिसाब से हमको क्या करना है? पढ़ना है, चलना है। ठीक है, अब नहीं तो जाना पड़ेगा, ऊपर पूछना पड़ेगा, कहाँ है इसके बनाए वैसा मतलब कोई सिस्टम बना दिया है, कुछ सोच समझ के बनाया गया होगा। ठीक है? हाँ मारे के सही हो जाओगे। अरे यार, जो बता रहा है, पूछा उसके बारे में बता रहे हैं। तुम मज़ाक मत उड़ाओ गधा। ठीक है? अगर कोई पूछता है तो ऐसा नहीं तुम सीरियसली मत लेना। वैसे ही बोलने का आदत है हम। ठीक है, अगर कुछ पूछे वैसे तो एग्ज़ाम्पल दो चार तो बोल देते हैं। तो ऐसा नहीं अब ले लेना सर जी हमको गुस्सा गए हैं कहाँ ऐसे कर रहे हैं, लड़के दो चार हंस दिए। नहीं, ठीक है, ऐसा होता है और बीच में कोई हंसे मत, कोई कुछ क्वेश्चन पूछता है। हाँ? हाँ ठीक है, ध्यान दीजिएगा। लेकिन अब आगे बढ़ते हैं तो ऐसे याद हो जाएगा ना। तो देखो, क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं यह समझिए। पूछ देगा कि memory का सबसे छोटा यूनिट तो क्या बताओगे? बीट। वन बाइट बराबर कितना बीट? एट बीट। एट बीट बराबर वन बाइट। या वन निबल बराबर कितना बीट? फोर बीट। फोर बीट बराबर वन निबल। कैसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। पूछ सकता है बीट में और बाइट में कौन बड़ा है? तो कौन बड़ा है? बाइट बड़ा है। और केबी और जीबी में कौन बड़ा है? जीबी बड़ा है। तो अगर आपको रूल याद होगा तो आप आसानी तरीके से जवाब दे पाएँगे और क्वेश्चन कर पाएँगे। बोलो। चलो, यही मैंने लिखवाया है। तो चलो, यहाँ पर देखो क्या बताया जा रहा है। वन मीन बीट, क्या है यह? बाइनरी डिजिट। वन निबल मतलब फोर बीट, या फोर बीट बराबर वन निबल। एट बीट बराबर वन बाइट, या वन बाइट बराबर एट बीट। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ऐसे धीरे धीरे बढ़ता जाता है। फिर से बताया जा रहा है एक हज़ार चौबीस बाइट बराबर एक किलो बाइट एक केबी, या एक केबी बराबर एक हज़ार चौबीस बाइट। तो ऐसे कान पकड़ो या ऐसे पकड़ो, ठीक है, बस आपको याद होना चाहिए कंसेप्ट क्या है। याद कर लोगे? बोलो, ये आपको याद ही करना है, ठीक है, आपको याद करना है। अगले दिन मैं पूछूँगा। हाँ, इतना पता होना चाहिए कौन बड़ा है और कौन छोटा है। तो जब आपको सिस्टमेटिक तरीके से सीरियल वाइज याद होगा ना, तो आप पकड़ लोगे बड़ा कौन है छोटा कौन है। लेकिन अब तुम सोच रहे हो कि पहले एटा बाइट याद कर लिए, तब टेरा बाइट याद कर लिए, तो किलो बाइट याद कर लिए, तो मुझे लगता है नहीं बता पाओगे। और सीरियल वाइज याद करोगे क्या होता है, ठीक है, बीट, ठीक है, byte, K B, M B, G B, T B, P B, ऐसे याद रहेगा तो आप आसानी तरीके से जवाब दे पाएँगे। हो जाएगा। क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, बता ले जाओगे, चलो याद भी हो जाएगा। ये आपके बुक में भी दिया था।